हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अनीता विमल और Meri Bagiya में आप सबका फिर से स्वागत है। बहुत ही खूबसूरत संडे की सुबह है, आपको आवाज़ आ रही होगी पक्षियों की चहचहाने की और मैं आपके सामने हाजिर हूँ एक और नए वीडियो के साथ। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो मैंने क्रोटन्स रखे हैं ना, ये ओवर वाटर हो गए थे। प्लांट्स के साथ मिक्स ये रखे होते हैं प्लांट्स दूसरे प्लांट्स के साथ, तो कई बार गलती से पानी ज़्यादा हो जाता है। तो क्रोटोन्स जो है ना, उनको पानी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, तो इनके लीव्स बिल्कुल वेल्टेड हो गए थे, यानी कि झुक गए थे और ऐसा लग रहा था कि अब ये काफ़ी बीमार हो गए हैं और इनको बचाना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने इनको अलग से यहाँ पर रख दिया और देखिए अब ये चार पाँच दिन हो गए हैं और इनके जो पत्ते हैं ये काफ़ी हेल्दी हैं और अब ये झुक भी नहीं रहे हैं। और ये हैं मेरे लेमन ग्रास, जिनका जिक्र मैंने पिछले वीडियो में किया था और मैंने इनके जितने भी ड्राई लीव्स थे वो हटा दिए थे और स्पेस दे दिया था न्यू ग्रोथ के लिए। और देखिए अब इनमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। ये देखिए लेमन ग्रास। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है डेविल्स बैकबोन का पौधा, जिसका साइंटिफिक नेम है Pedilanthus Tithymaloides, लेकिन सिंपली इसको बैकबोन या फिर डेविल्स बैकबोन कहा जा सकता है। और इसको जो ये नेम मिला है वो इसकी अपीयरेंस की वजह से है। अब देखिए पहले इसके आप स्पाइन देख लीजिए। ये देखिए जैसे जैसे पौधा ग्रो करता जाता है पीछे एक पर्टिकुलर टाइप का पैटर्न छोड़ता जाता है, जो कि रीढ़ की हड्डी की तरह, यानी कि हमारे स्पाइनल जो बोन होता है ना उसकी तरह दिखता है। तो इसीलिए इसको ये जो डेविल्स बैकबोन नाम मिला है। ये एक सकुलेंट फैमिली का प्लांट है और इसका जो ये स्पाइन होता है ये काफ़ी थिक होता है और इसमें पानी भरा होता है, जिसको आप सैप कह सकते हैं। तो इसलिए जो है, और इसके पत्ते भी जो है ना ये बहुत ज़्यादा पतले नहीं होते हैं, तो इनमें भी पानी होता है। तो यहाँ से पता चलता है कि इनको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। जब पानी तभी डालना चाहिए जब इसका जो है एक या डेढ़ इंच ऊपरी जो सॉइल है वो ड्राई हो जाए, नहीं तो फिर ओवर वाटरिंग से जो है ये ख़राब होने लगता है। डेविल्स बैकबोन की बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं, मेरे पास यहाँ पर दो तरह के हैं और ये बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट होता है। इनको बहुत ही कम केयर की ज़रूरत होती है। तो न्यू गार्डनर्स के लिए ये बहुत ही सिंपल प्लांट है। मैं यहाँ पर इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि जो न्यू गार्डनर्स हैं वो किस तरह से इसको अपने घर में लाके प्रोपोगेट कर सकते हैं।
वैसे तो ये गर्मियों का पौधा है, सन लविंग प्लांट है, तो इसको फुल सनलाइट बहुत पसंद है, लेकिन फुल सनलाइट में डायरेक्ट सनलाइट नहीं बल्कि इनडायरेक्ट सनलाइट। अगर हम इसको फुल सनलाइट में रख देंगे तो इसके पत्ते मुरझाने लगते हैं और सूखने लगते हैं, जो कि हमें नहीं करना है, नहीं तो इस पौधे की खूबसूरती कम हो जाती है। ये पौधा बहुत ज़्यादा डिमांडिंग नहीं है, यानी कि अगर आप इसको बहुत poor soil में भी ग्रो करेंगे तो भी ये चलता रहेगा। ये perennial plant है, एक तो इस बात का आप ध्यान रखिए दोस्तों, एक बार आप लाकर अपने गार्डन में लगाते हैं तो ये हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा बिना केयर के भी। और जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये मेरा एक छोटा सा पॉट है जिस इसको मैंने सिक्स इंच के पॉट में लगा के रखा हुआ है ये। और इसकी जो है मैं कटिंग लेकर आई थी कहीं से, एक कटिंग लाई थी और ये एक साल में जो है इतना बड़ा प्लांट हो गया है। अगर आप इनको दो तीन महीने में एक बार भी अगर खाद दे देंगे, जैसे कि वर्मी कंपोस्ट दे दीजिए या कोई भी ऑर्गेनिक खाद, तो ये इसकी जो पत्तों की क्वालिटी है वो बढ़ जाती है और पत्ते बड़े हो जाते हैं और ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और काफ़ी ग्रीन हो जाते हैं। आप इसको चार इंच से लेके बड़े से बड़े गमला, जैसे कि पंद्रह सोलह इंच तक के गमले में भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि टेरेस में कम जगह होती है या लोगों को इतनी ज़्यादा फैसिलिटी नहीं होती है कि और भी गमले रखें और कम जगह में ग्रो करने के लिए आप इसको छः से आठ इंच के गमले में भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर छोटे से गमले में लगाया है। ग्राउंड में तो ये बहुत ज़्यादा टॉल हो जाते हैं, लगभग एक से डेढ़ मीटर तक की भी हाइट के हो जाते हैं। लेकिन चाहे ये ग्राउंड में हो या पॉट में लगे हों, इनकी अगर आप बराबर प्रूनिंग करते रहेंगे ना तो इनका शेप बहुत अच्छा बना रहता है और देखने में खूबसूरत लगते हैं। तो प्रूनिंग जो है आपने अर्ली स्प्रिंग में यानी कि फरवरी और मार्च के महीने में करना चाहिए, क्योंकि तब इनके ग्रोथ का टाइम होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया ये समर प्लांट है और सर्दियों में जो है ये डॉर्मेंसी में चला जाता है, यानी कि सो जाते हैं, तो इनको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है और खाद भी हमें इनको नहीं देना चाहिए। तो बात करते हैं इनके propagation की। इसको प्रोपोगेट करना यानी कि ग्रो करना बहुत ही आसान होता है। जैसे आपको कहीं पे गार्डन साइड में या फिर रोड साइड में भी या फिर किसी अपने फ्रेंड या किसी रिलेटिव के यहाँ पर ये प्लांट हो, तो बस आपने क्या करना है कि एक टहनी इस तरह से तोड़ लेनी है। ये देखिए, तोड़ लिया। इसमें ये एक पानी जैसा निकलता है, हल्का सा सैप जिसको कहते हैं, पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ, इसको फिर आपने क्या करना है कि ये पानी के अंदर डाल देना है।
अब ये देख रहे हैं ना आप, ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये ये एक बार हम बाहर से हमने लस्सी पी थी तो ये मिट्टी का ग्लास मिला था तो इसको मैं घर पर लेकर आ गई थी तो फिर मैंने इसी में प्रोपोगेट इसको दूसरा वाला प्लांट भी किया है, मैं आपको दिखाती हूँ। एक्चुअली ये प्लांट नहीं है, ये टहनी थी तो छोटी सी, ये देखिए, ये डेविल्स बोन की एक छोटी सी टहनी, एक ये जो है ग्रीन कलर का है और दूसरा जो देख रहे हैं ना, ये वेरीगेटेड है जो मैंने अभी अभी डाला। तो इस तरह से जो है ना, आप इसको अगर आपके घर में कोई एक्स्ट्रा ग्लास या कोई कोई ऐसा कोई पॉट नहीं है जिसमें कि आप पानी डाल के ग्रो कर सके तो इस तरह से जो है आप किसी भी जो वेस्ट होता है या इवन प्लास्टिक के ग्लास में भी आप डालकर इसको प्रोपोगेट करें। और ये इसको रूट सिस्टम डेवलप हुए लगभग एक महीना हो गया है और ये हफ़्ते दस दिन के अंदर इनमें रूट्स दिखने लगते हैं पानी के अंदर। और ये वाला जो प्लांट है ना, इसको तो मैंने बस इसी तरह जैसे मैंने आपको कटिंग करके दिखाई, हाथ से तोड़ लिया था और मैंने डायरेक्ट मिट्टी में लगा दिया था। और देखिए ये बहुत आराम से लग गया है। बस सॉइल का ध्यान रखने की ज़रूरत है कि गमले में जो है वो वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए, पानी बिल्कुल पूरी तरह से ड्रेन हो जाना चाहिए और मिट्टी जो है हल्की सी नमी वाली होनी चाहिए, मॉइस्चर होना चाहिए। बहुत ज़्यादा ड्राई होगा तो पत्ते जो है वो विल्ट हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा पानी अगर इसमें डालेंगे तो पत्ते मुरझा जाते हैं, गिरने लगते हैं, झुकने लगते हैं नीचे। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो अभी मैं इस वाले जो बड़ा वाला है ना, इसकी रिपोर्टिंग करने वाली हूँ, क्योंकि इससे जो रूट्स हैं वो बाहर आ रहे हैं, इसका मतलब इसको थोड़ा बड़ा पॉट चाहिए। और ये जो पानी में लगा हुआ है ना, एक में तो रूट सिस्टम आपने देख ही लिया डेवलप हो गया है, और एक ये मैंने अभी अभी लगाया, तो इसको मैं इस वाले पॉट में लगाऊँगी। ये सिरेमिक का एक डेकोरेटिव पॉट है, तो इसको मैं अपने टेबल टॉप पे रखना चाहती हूँ। तो इसके लिए जो है ना, इसके अंदर जो होल है इसको मुझे कवर करना होगा। इसको मैंने कवर कर दिया ताकि पानी पूरी तरह से अच्छे से बाहर निकल जाए। एक बात का ध्यान रखना फ्रेंड्स कि ये जो Devil's Back Bone है ना, ये फुल्ली इंडोर प्लांट नहीं है, तो आप हमेशा इसको अंदर रखने की ना सोचें। बाहर ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो करते हैं। अगर आप इसको अंदर रखेंगे तो डायरेक्ट सनलाइट से तो खैर बच ही जाएगा, लेकिन इनडायरेक्ट सनलाइट में भी जो है ना ये बहुत ज़्यादा दिन तक अंदर नहीं रहते हैं, तो बेहतर है कि इसको हम बाहर ही प्लेस करें। ये देखिए दोनों साथ साथ लगा दिए हैं। मुझे लगता है कि वेरीगेटेड और ग्रीन वाले जब दोनों एक साथ ग्रो करेंगे तो बहुत खूबसूरत लगेंगे। इस वाले का भी रूट बॉल पूरा का पूरा निकाल लेती हूँ। ये देखिए इसको मैं as it is he root ball के साथ ही इस पॉट में लगा दूँगी। ये मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा पॉट दे दिया है, आठ इंच का पॉट है ये। अब ये जो दूसरा वाला है ना वेरीगेटेड, ये मैं नर्सरी से लेकर आई थी फोर्टी रुपीज़ में। तो इसको भी जो है मैं इसी तरह के एक सेम साइज़ और सेम डिज़ाइन के पॉट में लगाऊँगी ताकि दोनों एक जैसे दिखें।
ये एक पॉलीथीन बैग में है, इसका भी मैं पूरा रूट बॉल निकालूँगी। ये देखिए, इसको मैं एज it is लगा दूँगी क्योंकि इसकी जो मिट्टी है ना, ये लाल मिट्टी नहीं है, चिकनी मिट्टी नहीं है, तो इसको हम इस तरह से लगा सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी मिट्टी लग रही है, तो चलिए इसको भी लगाते हैं। तो इसको भी मैंने रीपॉट कर दिया है और यहाँ पर बीच में एक छोटे से टैग से इसको क्लोज बांध दिया है ताकि ये क्लोज हो जाएं शाखाएं। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स, Devil's Back Bone के बारे में जो ये मैंने वीडियो आपसे शेयर की है आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें ताकि मैं हर बार जो वीडियो शेयर करती हूँ वो आपके पास पहुँच जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और न्यू इन्फॉर्मेशंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।